तो वैसे यहाँ पर ये रहा मेरे पास Realme C30 smartphone और यहाँ पर ये रहा 8 मेगापिक्सल्स का सिंगल रियर कैमरा। और आपको मैं इसी स्मार्टफोन की इसी वीडियो में कुछ कैमरा के सेटिंग्स बताऊंगा, बेहतरीन सेटिंग्स बताऊंगा बेहतरीन शॉट्स के लिए। तो आप है ना दोस्तों इस वीडियो को एंड तक देखना। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले लाइक कर देना और आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर प्रेस करके रख लेना। तो चलिए कैमरा ऐप को ओपन करते हैं। एक एक फीचर आपको मैं एक्सप्लेन करके बताऊंगा ये क्या काम करता है और ये क्या काम करता है बोलकर। तो चलिए कैमरा ऐप ओपन करते सबसे पहले हमको यहाँ पर मिलता है वीडियो मोड। आपको वीडियो रिकॉर्डिंग करना है तो आपको आना होगा इस वीडियो मोड में। आप यहाँ से वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। आप मैक्सिमम जूम कर सकते हैं दोस्तों, यहाँ पर वीडियो रिकॉर्डिंग करते वक्त में फोर एक्स तक जूम कर सकते हैं। और इसके बाद आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो फ्लैश लाइट ऑन हो जाती है। वापस एक और बार क्लिक करते हैं तो फ्लैश लाइट यहाँ से ऑफ हो जाती है दोस्तों। ये रहा वीडियो मोड, आप इसमें कोई फिल्टर वगैरह नहीं लगा सकते। अभी आते हैं नेक्स्ट, यहाँ पर ये रहा कैप्चर। इस कैप्चर मोड में आकर आप फोटोज़ ले सकते हैं। ये फोटो मोड है, नॉर्मल मोड, आप फोटो ले सकते हैं। और यहाँ पर ये जो शूटर बटन है इसके ऊपर आप लॉन्ग प्रेस करेंगे तो आप 20 फोटोज़ ले सकते हैं दोस्तों। आप इस तरह से शूटर बटन पर लॉन्ग प्रेस करके इस तरह से इस तरह से आप स्लाइड वगैरह करेंगे तो 20 फोटो क्लिक हो जाएंगे। ये यूज़ कर सकते हैं। आप यहाँ पर जूम करना चाहे तो आप यहाँ पर फोर एक्स तक जूम कर सकते हैं इस कैप्चर मोड में भी। ये हो गया। उसके बाद यहाँ पर हमको मिलता है फ्लैश लाइट का फीचर, इसके ऊपर हम क्लिक करते हैं। इसको येलो करना है, येलो करेंगे तो आप जब भी फोटो लेते हैं तो फ्लैश लाइट इस तरह से ऑन हो जाती है। आप यहाँ पर इसको सेट करेंगे दोस्तों, ऑफ करेंगे तो ऑफ रहेगा। और यहाँ से एच डी आर को भी ऑन कर लेना बेहतरीन शॉट्स के लिए। अगर ऑफ है तो इसको ज़रूर ऑन करना। और आप इस, इस फेस पर आप क्लिक करके यहाँ से आप अपने फेस को ब्यूटी कर सकते हैं। यहाँ पर फेस ब्यूटी के रिगार्डिंग आपको कुछ फीचर्स मिलते हैं। यहाँ पर स्मूथ है, आप स्मूथ कर सकते हैं और ब्लैक कर सकते हैं, टोन स्किन टोन कर सकते हैं, यहाँ पर स्लिम कर सकते हैं, लिप्स को ये कर सकते, मतलब ये जो सारे सेटिंग्स है ना ब्यूटी के रिगार्डिंग आप इसमें कर सकते हैं। और उसके बाद आते हैं यहाँ पर नेक्स्ट आपको मिलता है यहाँ पर फिल्टर्स। आपके यहाँ पर जो फिल्टर अच्छा लगे वो फिल्टर लगा सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर आप फोटोज़ क्लिक करते वक्त में कुछ फिल्टर्स आपके यहाँ पर मिलते हैं, तो चलिए ये यूज़ कर लेना। उसके बाद अभी नेक्स्ट आते हैं यहाँ पर पोर्ट्रेट मोड में। ये क्या है आपको मैं बताऊंगा। जैसे आपने देखा होगा बैकग्राउंड को ब्लर करके फोटो लेते हैं, आपको भी ऐसे फोटो लेना है इस फोन में, तो इस आप पोर्ट्रेट मोड में आकर बैकग्राउंड को ब्लर करके फोटोज ले सकते हैं। और बैकग्राउंड ब्लर ज़्यादा होना चाहिए तो आप इस अपर्चर को कम कर सकते हैं, और ब्लर कम होना चाहिए तो अपर्चर को आप ज़्यादा कर सकते हैं। Minimum F zero point nine five aperture तक आप कर सकते हैं और आप मैक्सिमम एफ सिक्सटीन तक अपर्चर सेट कर सकते हैं। ये हो गया। इसके बाद यहाँ पर आते हैं, इसमें आप कोई जूम वगैरह नहीं कर सकते पोर्ट्रेट मोड में, ये इतना ही है। और उसके बाद आते हैं नेक्स्ट यहाँ पर मोर में। मोर में आने के बाद आपको यहाँ पर मिलता है प्रो। आप इस प्रो पर क्लिक करके डीएसएलआर कैमरा में जो सेटिंग्स होते हैं ना वो सारे सेटिंग्स आप इस प्रो मोड में करके फोटोज़ ले सकते हैं इस मोड में। तो चलिए यहाँ पर दोस्तों आप डिफ़ॉल्ट वगैरह कर सकते हैं इसको, और आप यहाँ से कॉन्ट्रास्ट मिला सकते हैं इसको, ये हो गया। और यहाँ पर वाइट बैलेंस है, और आईएसओ है, और यहाँ पर ऑटो फोकस मैनुअल फोकस है, और यहाँ पर शटर स्पीड है। ये जो सारे सेटिंग्स है ना दोस्तों आप यहाँ पर कर सकते हैं। और ये ईवी है, आप ऐसी जगह पर है वहाँ पर लाइटिंग बहुत कम है तो यहाँ से आप इसको ज़्यादा कर सकते हैं तो अच्छे से एडजस्ट हो जाता है, दिखेगा। और आप ऐसी जगह पर हैं वहाँ पर लाइटिंग बहुत ज़्यादा है तो आप इसको कम कर सकते हैं तो अच्छे से एडजस्ट हो जाता है। तो ये सारे सेटिंग्स कर सकते हैं। इसके अलावा आप इस पर क्लिक करके फ्लैश को ऑन कर सकते हैं। वापस से आते हैं यहाँ पर मोर में आने के बाद आपको यहाँ पर मिलता है नेक्स्ट अभी पैनोरमा। ये क्या है आपको मैं बताऊंगा। अब मान लो बहुत ही बड़ा प्लेस है, आप पूरे प्लेस को एक ही फोटो में लेना चाहते हैं तो आपको इस पैनोरमा में आकर इस तरह से इसको ऑन करके शूटर बटन पर क्लिक करके धीरे धीरे पूरा प्लेस इस तरह से बता देना है तो पूरा प्लेस एक ही फोटो में आ जाता है। इस पैनोरमा की मदद से आप बड़े प्लेस को एक ही फोटो में ले सकते हैं। वापस से मोर में आने के बाद आपके यहाँ पर टाइम लैप्स मिलता है। इसके अलावा यहाँ पर आपको नाइट प्रो मिलता है, मतलब आप यहाँ पर नाइट मोड में फोटोज़ लेना चाहते हैं तो आपको आना होगा इस नाइट प्रो मोड में। इस मोड में आप आकर रात में फ़ोटोज़ ले सकते हैं, बेहतरीन फ़ोटोज़ ले सकते हैं। आप यहाँ पर कैप्चर मोड में मत आना दोस्तों, रात में फ़ोटोज़ क्लिक कर सकते हैं। नॉर्मल टाइम नॉर्मल टाइम में तो आप इस कैप्चर मोड में आ सकते हैं, रात में आप क्लिक कर रहे हैं तो आप नाइट प्रो को यूज़ कर लीजिए। आते हैं यहाँ पर वापस से कैप्चर मोड में और यहाँ पर सेटिंग का एक दिखता होगा, सेटिंग में आना है भी। आने के बाद यहाँ पर है स्टोरेज पार्ट, आप इस पर क्लिक करके मतलब आप एक्स्ट्रा मेमोरी कार्ड इसमें डाले हैं तो यहाँ पर फ़ोन है और नीचे एक्सटर्नल मेमोरी भी बताएगा। आप जो भी फोटोज़ और वीडियोस लेते हैं इस फ़ोन में वो एक्स्ट्रा मेमोरी में जाना चाहिए तो आप एक्सटर्नल मेमोरी को यहाँ से सेट कर सकते हैं। इसमें फिलहाल एक्सटर्नल मेमोरी मैंने नहीं डाला है इसलिए यहाँ पर बस फ़ोन इतना ही बता रहा है। तो चलिए इसके अलावा यहाँ पर नेक्स्ट टाइम वॉल्यूम की फंक्शन, मतलब आप कैमरा ऐप ओपन करके वॉल्यूम बटन पर क्लिक करेंगे तो आप शूटर पर सेट करके रखेंगे तो फोटो क्लिक हो जाता है, और आप यहाँ पर सेट करके रखेंगे वॉल्यूम पर तो वॉल्यूम ज़्यादा होता है, प्लस बटन पर क्लिक करेंगे तो ज़्यादा होगा, माइनस बटन पर क्लिक करेंगे तो कम होगा। उसके बाद यहाँ पर आप जूम पर सेट करेंगे तो जूम होता है दोस्तों। इसके अलावा जो भी फोटो आप लेते हैं इस फोन में, फोटोज लेते वक्त में साउंड आना चाहिए तो यहाँ पर कैमरा साउंड को ऑन कर सकते हैं, नहीं तो ऑफ कर सकते हैं। और सेव लोकेशन, आप लोकेशन को भी ऑन कर सकते हैं। वीडियो के डिटेल्स में आप किस डेट में और किस टाइम पर आपने फोटो क्लिक किया है वो बताएगा दोस्तों। डिटेल्स में फोटोज़ और वीडियोस दोनों के डिटेल्स में बताएगा। आप यहाँ पर शो लोकेशन को ऑन करेंगे तो ये हो गया। इसके बाद यहाँ पर पिक्चर साइज, मतलब आप जो फोटो ले रहे हैं वो फोटो का साइज़ कैसे आना चाहिए, फोर बाई थ्री या उसके अलावा सिक्सटीन बाई नाइन, ये आप यहाँ पर कर सकते हैं दोस्तों। और ये हो गया। उसके बाद यहाँ पर पिक्चर क्वालिटी, मतलब क्लैरिटी कैसे आना चाहिए, आप जो फोटो लेते हैं इसमें सुपर फाइन कर सकते हैं, फाइन कर सकते हैं, नॉर्मल कर सकते हैं। आपको सुपर फाइन कर लेना दोस्तों, एकदम बेहतरीन सबसे ज़्यादा क्वालिटी में फ़ोटो क्लिक हो जाएगा। तो चलिए इसके बाद नीचे आना है ऐड लोगो वाटरमार्क, इसको ऑन करेंगे तो आप इस फ़ोन में फ़ोटो क्लिक किया बोलकर बताएगा। मतलब जैसे Realme C30 ऐसे बताएगा, फोटो के कॉर्नर में एक लोगो बताएगा Realme C30 बोलकर, ये होगा। उसके बाद यहाँ पर एड टाइम वाटरमार्क, इसको ऑन करेंगे तो आपने किस डेट पर और किस टाइम पर आपने फोटो क्लिक किया है वो फोटो के कॉर्नर में इस साइड में बताएगा दोस्तों, ताकि आपको पता चले इस डेट पर और इस टाइम पर आपने फ़ोटो क्लिक किया है बोलकर। आप कुछ सालों बाद फ़ोटो देख रहे हैं तो आपको पता चलेगा ना, हाँ इस डेट का फ़ोटो है, इतने दिन का फ़ोटो है, इतने महीने का फ़ोटो है बोलकर, ये आप देख सकते हैं। ये होगा। इसके बाद यहाँ पर काउंट डाउन ड्यूरेशन, यहाँ पर आप थ्री सेकेंड्स और दस सेकेंड्स कर सकते हैं। आपने यहाँ पर थ्री सेकेंड्स कर लिया तो फोटो क्लिक करते वक्त इस तरह से तीन सेकंड्स का टाइम आता है, उसके बाद में ऑटोमेटिक फोटो क्लिक हो जाता है। दोस्तों अगर कोई फोटो लेने वाला नहीं है, आप अकेले हैं, तो आप इस तरह से दस सेकंड्स का भी टाइम यहाँ पर आप सेट करके फ़ोटोज़ ले सकते हैं। और आप ग्रुप के साथ फ़ोटो ले रहे हैं, पूरे लोग तो आना चाहिए ना ग्रुप में, तो इसलिए यहाँ पर दस सेकंड्स का टाइम लगाकर आप शूटर बटन पर क्लिक करके फ़ोन को कहीं भी रख कर वापस से वो बंदा भी खड़े हो सकता है ग्रुप में, आराम से बाद में फ़ोटो पूरे ग्रुप के साथ क्लिक हो जाता है। ये यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर दोस्तों ये जो आप यहाँ पर ग्रिड लाइन करेंगे यहाँ पर, तो कैमरा ऐप ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको हैशटैग की तरह लेंस दिखते हैं। इस कैमरा में तो दिख रहे हैं नहीं दिख रहे पता नहीं, लेकिन यहाँ पर मुझे तो दिख रहे हैं। उन लेंस को देखकर आप पता कर सकते हैं अपने फ़ोन को आपने कितना सीधा पकड़ा है। ये हो गया। वापस इसी सेटिंग में आने के बाद आपको यहाँ पर मिलता है स्माइल शूटर, ये ऑफ है तो इसको ऑन कर लेना। इसको ऑन करेंगे तो आप फ्रंट कैमरा ओपन करके स्माइल करेंगे दोस्तों तो ऑटोमेटिक फोटो क्लिक हो जाता है दोस्तों। ये भी कमाल का फीचर है। और वापस से आते हैं इसी सेटिंग में आते हैं और नीचे यहाँ पर कुछ खास फीचर्स जो थे यहाँ पर है टचिंग फोटोग्राफ, इसको भी ऑन कर लेना, ये तो खास है। और आप कहीं भी टच करेंगे दोस्तों फोटो क्लिक हो जाता है। और ये थे दोस्तों इसी Realme C30 smartphone की कुछ कैमरा के सेटिंग्स। आपने कुछ गड़बड़ कर दिया, फेल कर दिया सेटिंग, तो नीचे आकर रिस्टोर डिफॉल्ट्स पर क्लिक करके एक और बार यहाँ पर आपको डन पर क्लिक कर देना है। तो जैसे नया फ़ोन लेने के बाद में जैसी सेटिंग्स थी सारे सेटिंग्स उसी तरह हो जाएंगे। एक और बार वीडियो देखकर आप एक और बार सारे सेटिंग्स कर सकते हैं। तो ये था दोस्तों वीडियो, आपको कैसा लगा नीचे कमेंट्स में बता देना। और आप इसी स्मार्टफोन के top 60 plus tips and tricks hidden features वाला वीडियो देखना चाहते हैं, 60 से ज़्यादा ट्रिक्स बताए हूँ कमाल के। और उसी वीडियो में यहाँ पर जो नॉच में आपको रेड कलर में लाइटिंग दिख रही है, ये कैसे सेट करें मैंने बताया है। नीचे भी लिंक है उस वीडियो की, और यहाँ पर क्लिक कर लीजिए, यहाँ पर भी आपको दिख रहा होगा वीडियो।